तो बनाते हैं आज की रेसिपी चटपटी और बढ़िया सी। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं दस से बारह भिंडी, जिनको मैंने धो के ऐसे गोल गोल काट लिया है और एक टमाटर जिसके हमने पीसेस कर लिए हैं, एक वाइट आलू जिसको हमने पीसेस में काट लिया है, दो से तीन हरी मिर्चें, थोड़ी सी कसूरी मेथी और यहाँ पर मैं लूँगी काला नमक। स्वाद अनुसार थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और इसमें अब मैं डालूँगी थोड़ा सा अमचूर और यहाँ पर लिया है मैंने आधी कटोरी बेसन। अब इन सबको हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। उसमें डालूँगी दरदरा करा हुआ जीरा जिसको मैंने पीस लिया है, बिना भुना हुआ है ये कच्चा जीरा है। इन सबको आप इस तरह से मिक्स कर लीजिएगा। इसमें थोड़ा सा एक चम्मच के करीब डाल के पानी मैं इसको मिक्स कर लूँगी। बढ़िया सा इसका एक पेस्ट बन गया, बहुत ही बढ़िया से खुशबू आ रही है। देखिए कितना बढ़िया इसका पेस्ट बन गया है। यहाँ पर हमने तेल को पकाने रख दिया है और यहाँ पर जो हमने ये पेस्ट तैयार किया है सब्जी का, इनको इसमें एक एक करके इसकी पकौड़ियाँ इसमें डाल देंगे। बहुत ही बढ़िया पकौड़ी बन के आई है इसकी। भिंडी, आलू, टमाटर, हरी मिर्च वगैरह, आप इसमें प्याज भी डाल सकते हैं, शिमला भी डाल सकते हैं। बहुत ही बढ़िया पकौड़ी बनी है। तो ये बहुत अच्छी लगी है खाने में। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी वाली पकौड़ी। बहुत ही बढ़िया सी इस टाइम इसमें खुशबू आ रही है। ये देखिए यहाँ पर हमारी बढ़िया सी करारी करारी पकौड़ियाँ बनके तैयार हो चुकी हैं। कितनी बढ़िया लग रही है देखने में। तो आप भी बनाइए, हमें बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी।